इधर एनसीआरबी के ताज़ा आंकड़ों में महिला और बाल अपराध में यूपी में भारी कमी आई है। सरकार का मानना है कि अपराधियों को ज़्यादा सजा दिलाए जाने के कारण ही ये बड़ा सुधार देखने को मिला है और इसके लिए अभियोजन ने भी बड़ी भूमिका निभाई है। India News से खास बात में एडीजी अभियोजन ने बताया कि योगी सरकार की जीरो टॉलरेंस की नीति के कारण ये परिणाम मिले हैं। सुनाते हैं आपको।
किसी भी अपराधी को सलाखों के पीछे भेजने में अगर किसी भी डिपार्टमेंट की सबसे बड़ी भूमिका होती है तो वो है प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उस प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट की जिसके बलबूते तमाम अपराधियों को सलाखों के पीछे ढकेल दिया गया। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने जिस तरह से कहा था कि सबसे ज़्यादा अपराधियों के अगर अगेंस्ट कार्रवाई होगी तो वो प्रोसिक्यूशन के ज़रिए ही होती है। हमारे साथ बहुत मौजूद हैं एडीजी प्रोसिक्यूशन आशुतोष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Sir, जिस तरह से प्रोसिक्यूशन के जरिए तमाम अपराधियों को सलाखों के पीछे ढकेल दिया गया, किस तरह से देखते हैं और कितनी बड़ी उपलब्धि मानते हैं?
ये हम बता दें कि सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि प्रोसिक्यूशन को जो हमारे प्रेजेंट माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, इन्होंने प्रायोरिटाइज़ किया, इसकी प्राथमिकता दी और जिसके चलते शासन और हमारे पुलिस, हमारे डीजीपी सर द्वारा इसकी नियमित समीक्षा की गई और इसी का परिणाम ये हुआ कि आज पूरे देश में महिला और बालकों के विरुद्ध अपराधों को सजा दिलाने में उत्तर प्रदेश नंबर एक है। 59.1 परसेंट कन्विक्शन रेट के साथ यूपी नंबर वन पर है पूरे देश में। और इतना ही नहीं, हम सबसे अधिक सजा ही नहीं दिला रहे हैं, हम सबसे कम समय में सजा दिला रहे हैं। सजा अगर जल्दी हो तो उसका प्रभाव समाज में पड़ता है और ट्रस्ट आता है, लोगों में विश्वास आता है। तो उसमें भी हम देश में देखें तो आईपीसी और एसएलएल crime है, स्पेशल लोकल लॉज की, इसमें भी हम पूरे देश में नंबर वन है।
सर, एक चीज़ और देखने को मिलती है कि पहले की अगर हम बात करें तो आज तमाम चीज़ें बदल चुकी हैं, हम टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी के आधार पर भी आगे जा चुके हैं। लेकिन एक चीज़ देखने को मिलती थी कि हमेशा कहा जाता था कि प्रोसिक्यूशन लचर है, इसी वजह से अपराधी छूट गया। लेकिन क्या अब इन सारी चीज़ों को कुछ गति मिलेगी, क्या और चेंजेस देखने को मिलेंगे? और जिस तरह से एनसीआरबी का डाटा आया है उसके आधार पर कहा जा रहा है कि सज़ाएँ सबसे ज़्यादा मिल रही हैं।
देखिए, पहले क्या था, मैंने आपको बताया कि हमारे कौन प्रोसिक्यूटर कब कहाँ क्या कर रहे हैं किस ज़िले में, ये पता नहीं चलता था। कोई सिस्टम नहीं था कि हम, कोई सिस्टमिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था जिससे हम पता कर सकें कि कौन कहाँ कब क्या कर रहा है। आज के ज़माने में जो डिजिटल इंडिया मिशन है माननीय प्रधानमंत्री जी का, उसने प्लेटफॉर्म दिया, डिजिटल प्लेटफॉर्म दिया।
सर, डाटा के आधार पर अगर बात करें तो तमाम चीज़ें बदली हैं, एक ड्रास्टिक चेंज देखने को मिला है उत्तर प्रदेश के क्राइम रेशियो के अगर आधार पर बात करें, खासकर अगर महिला या फिर बच्चों के अपराध के बारे में बात करें तो क्या लगता है कि आगे आने वाले भविष्य में और ज़्यादा बेहतर व्यवस्थाएँ होंगी और जल्दी न्याय मिलेगा, जो लंबे समय से लंबित मामले हैं वो जल्दी निस्तारित होंगे?
हाँ, इसमें इसमें जो जो कोर्ट्स हैं, जो कोर्ट्स की मॉनिटरिंग की बात हो रही है, जो कोर्ट्स में जल्दी जल्दी तारीखें लगें, ज़्यादा विलंब नहीं हो और जो हमारे गवाह हैं वो टाइम से आएँ, तो जो एक कल्चर था उस कल्चर में परिवर्तन आया है। और मैं समझता हूँ कि जो टेक्नोलॉजिकल प्लेटफॉर्म है और जिस तरह से मॉनिटरिंग हो रही है और जो मॉनिटरिंग सेल की मीटिंग्स होती है जिसमें डिस्ट्रिक्ट जज और डीएम और एसपी और हमारे प्रोसिक्यूटर्स रहते हैं, और जो न्याय विभाग, ये भी बहुत हमारा कोर डिपार्टमेंट है, जो डीजीसी और एडीजीसी होते हैं वो न्याय विभाग के अंडर में रहते हैं, तो सभी यूनिफाइड होकर के काम कर रहे हैं।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। आप थे आशुतोष पांडे। आपका स्पष्ट रूप से कहना है कि जो प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट में जिस तरह से गति आई है, जिसकी मॉनिटरिंग बाकायदा मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश और बाकायदा डीजीपी करते हैं, इन सारी चीज़ों में और ज़्यादा बेहतरी आएगी। और जिस तरह से क्राइम डाटा के अगर आधार पर बात करें तो ये प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट ही है जिसकी वजह से बेहतर पैरवी करने के चलते तमाम अपराधी सलाखों के पीछे हैं। कैमरामैन अरशद के साथ अभिषेक मिश्रा, India News, लखनऊ।